कि नमस्कार मैं हूँ आपके साथ बिवेक डॉग्रा आए नजट आते हैं आज की कुछ स्थाज़ा सुर्कियों पर बुलं सहर में नायक करती हूँ कोविड नैंटी प्रोटोकॉल और आगा में पंचाय चुनाप को लेकर जिला परशासन ने कसित गमत कोविड चोविड नैंटी प्रोटोकॉल का मदान केंद्रों पर मद्दादाओं में प्रशासन की कम मद्दान केंद्रों की बढ़ाई गई संख्या नाइट में होने वाले 40 समारों आजी कारीक कर्मों की नेनी हूँ इनुमती वहीं खुले मैदान में सो और बंद हौल में 50 लोगों की मिलेगी पर्मिशन शाथी सूसल डिस्टेंसिंग और सेनिटाइजर कर पर तेक इस्थान पर अनुमती के बाद भी करना होगा पालन एसेसपी भारति सेन्ग ने सुरच्च वविस्ता के बारे में दीचाता लिए जिला बदर किये गए साजरों पर जर्पत में देखे जाने पर होगी सक्तकारवाई बुलं सहर से आशा शर्मा किर्पा सर कोविट के बढ़ते ग्राफ के बीच में नाइट कर्फ्य लगा दिया गया है इसमें क्या एहतियाद बढ़ती जा रही है और इसी बीच में पंचया चुना होगी बूथों पर क्या-क्या वेवस्ता रही है इसी निर्देश के तहट कल 13 अप्रिल को जनपत बुलं सहर में 109 केस आए और इसलिए नाइट कर्फ्य लगया गया है जिसमें रात में नौ बजे से लेके सुबह 6 बजे तक नावस्यक काडियों के लिए प्रतिवन्दित रहेगा इसके साथ भी साथ जो आवस्यक एसेंचियल काडिये उसके लिए लावगे और इसका उलंजन करने वालों की खिलाब करीकारवाई करनी पड़ेगी ताकि इस कारवाई के माध्यम से हम आम जनों को कोविट संगुनन से पचा से सर कोविट के बीच ही पंचा चुनाओ गए बूथों पर इसके अहतियात की क्या ववस्था आपने सुनिशित कराई है जन्पत बुलंच जहर में 14,90 मद्दान केनल पे टोटल 393 बूथों पे 29 अपरिन को चुनाओ होना है इसके लिए कोविट प्रोटोकॉल का पादन किया जाएगा बूथों पे धर्मन स्कैनिंग की वेवस्था की गई है इसके अलावे हैंड सनिटाइजर, मास्क, हैंड वा पिछले चनाओं में 14-1500 मद्दाता एक बूथ पर जाते थे क्या इस कोरोना काल के बीच में जब चुकिए ग्राव बढ़ रहा है तो मद्दाताओं की संग्या बूथ में घटाई गई है क्या इस्तितिय से बिल्टु घटाई गई है आप देखेंगे कि अभी जन्पत में इसनी 1490 मद्दान केंदर पर 353 गूथ की विवस्ता की वही है जिस पर की वोटल 21 लाग वोटर कर देने हैं तो आप डिवाइड करने अब इसनी आएं फटे गूथ पर नमवाव